हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे basic Gyan यूट्यूब चैनल पर। तो आज हम आपके लिए जीके के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर लेकर के आए हैं, तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं। तो हमारा पहला आज का क्वेश्चन है, भारत का क्षेत्रफल विश्व के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? ऑप्शन रहेंगे दो दशमलव आठ प्रतिशत, दो तीन दशमलव नौ प्रतिशत, चार दशमलव दो प्रतिशत, दो दशमलव चार प्रतिशत। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा दो दशमलव चार प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनसंख्या की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? ऑप्शन रहेंगे पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। तो इसमें जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दूसरा स्थान है। भारत की स्थल सीमा किस देश से के साथ ज्यादा लगती है? ऑप्शन है पाकिस्तान, चीन, नेपाल, बांग्लादेश। आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बांग्लादेश। और अगर आपको टेस्ट लगाना है तो आप the Amrit education app download कीजिए और वहां पर जाकर के टेस्ट लगाइए। वह बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है आपकी प्रिपरेशन के लिए। तो वहां पर आपके लिए फ्री टेस्ट और पेड टेस्ट भी प्रोवाइड किए जा रहे हैं, तो आप वहां पर जाकर के वह टेस्ट लगा सकते हैं। आपको टेस्ट मिलेंगे, चैप्टर वाइज भी मिलेंगे, टॉपिक वाइज भी मिलेंगे और मॉक टेस्ट हैं, प्रीवियस ईयर टेस्ट हैं, सारे टेस्ट आपको वहां पर मिलेंगे। और टेस्टों की संख्या बारह हजार प्लस है, तो आप इन्हें अनलिमिटेड भी कह सकते हैं क्योंकि हम इतने सारे टेस्ट नहीं लगा पाते हैं, तो बहुत ही अधिक टेस्ट हैं। और हाँ, वहाँ पर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो तो वहाँ पर कॉम्बो मिल रहा है। एक टेस्ट खरीदोगे आप तो वहाँ पर आप किसी भी एग्ज़ाम के टेस्ट लगा सकते हैं। एसएससी के सारे टेस्ट जैसे SSC CGL, SSC MTS, SSC ए, कुछ भी एसएससी के, एसएससी GD है, जो भी है, और रेलवे के, रेलवे में RPF, SI, RPF constable, NTPC, सारे वहाँ पर आपको टेस्ट मिलेंगे। बैंकिंग के भी टेस्ट हैं, यूपीएससी के टेस्ट हैं और स्कूल में जो ninth, tenth, tenth, eleventh, twelfth है, सभी टेस्ट वहाँ पर आपको मिल जाएंगे। तो आप वहाँ पर जाकर के इतने टेस्ट लगा सकते हैं और इसकी कीमत बहुत ही कम है। तो आप the Amrit education app download कीजिए और वहाँ पर जाकर के टेस्ट लगाइए। जो ऐप है आप उसे प्ले स्टोर पर जाकर भी डाउनलोड कर सकते हैं या फिर हम आपको उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, तो आप वहाँ उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आप प्ले स्टोर पर पहुंच जाएंगे और वहां से उसे डाउनलोड कर लेना और एक बार ट्राई तो ज़रूर करना। तो चलिए, हमारा आज जो क्वेश्चन है, भारत में सबसे ठंडा स्थान कौन सा है? ऑप्शन रहेंगे पठानकोट, लेह लद्दाख, उत्तराखंड, द्रास, या फिर यहाँ पर मद्रास होगा शायद। तो इसमें जो आपका राइट आंसर है वह है लेह लद्दाख। आपका राइट आंसर क्या है? लेह लद्दाख। भारत एशिया के किस भाग में स्थित है? ऑप्शन रहेंगे दक्षिणी एशिया, उत्तरी एशिया, पूर्वी एशिया, पश्चिमी एशिया। तो इसमें जो आपका राइट आंसर रहेगा वह रहेगा दक्षिणी एशिया में स्थित है हमारा भारत। विश्व का एकमात्र देश कौन सा है जहां बाघ और शेर दोनों पाए जाते हैं? तो वह तो सिर्फ हमारा भारत ही है इन ऑप्शनों में। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेड क्लिफ रेखा भारत को किस दो देश में अलग करती है? तो जो रेड क्लिफ रेखा है वह किसके बीच में है? तो वह है पाकिस्तान और भारत के बीच में। और चीन और भारत के बीच में क्या है? चीन और भारत के बीच में है मैक मोहन रेखा। कौन सी रेखा? मैक मोहन रेखा। तो आपको बताना है <coughs> कि नेपाल और भारत के बीच में कौन सी रेखा है। आपका राइट आंसर रहेगा पाकिस्तान। यहाँ पर क्या आ जाएगा? पाकिस्तान रेड क्लिफ रेखा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की अधिकांश पश्चिमी सीमा किस पड़ोसी देश के साथ लगती है? आपके ऑप्शन रहेंगे म्यांमार, भूटान, चीन, पाकिस्तान। तो इसमें जो आपका राइट आंसर रहेगा वह रहेगा पाकिस्तान। भारत का कौन सा पड़ोसी देश पूर्व में पूर्वी पाकिस्तान था? यानी कि पहले पूर्वी पाकिस्तान था। आपके ऑप्शन रहेंगे नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार। तो इसमें जो आपका राइट आंसर रहेगा वह रहेगा ऑप्शन नंबर सी, बांग्लादेश। भारतीय मानक समय और ग्रीनविच मानक समय के बीच कितना अंतर है? तो वह है पांच घंटे तीस मिनट का। भारत के पड़ोसी देशों की कुल संख्या कितनी है? तो जो भारत के पड़ोसी देश हैं उनकी कुल संख्या नौ है और जिनमें से सात हैं जिनकी स्थल सीमा लगती है जिनसे, और दो हैं जिनकी जल सीमा लगती है। तो मिलाकर के कुल नौ देश हैं, भारत के नौ देश हैं पड़ोसी। भारत के कितने राज्यों में समुद्री तट है? तो कितने राज्यों में समुद्री तट है? इसमें आपका आंसर हो जाएगा नौ राज्य ऐसे हैं भारत के जिनमें समुद्री तट है, यानी कि समुद्र के किनारे हैं। द्वीप क्षेत्र को मिलाकर भारत के समुद्र तट की कुल लंबाई कितनी है? तो इसमें आपका राइट आंसर जो है वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सात हजार पांच सौ सोलह किलोमीटर। किस राज्य की समुद्र तट रेखा सबसे लंबी है? ऑप्शन रहेंगे गुजरात, केरल, उड़ीसा, तमिलनाडु। तो इसमें जो आपका राइट आंसर है वह रहेगा गुजरात। और ये हम आपको 50 टेस्ट करवा रहे हैं, यानी कि 50 क्वेश्चन है इसमें। तो आप हमारे लिए कमेंट बॉक्स में ये बताना कि आपको 50 में से कितने क्वेश्चन आपसे बन गए हैं। तो हमारा क्वेश्चन है 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का लिंगानुपात कितना है? तो जो भारत का लिंगानुपात है वह है एक हजार प्रति नौ सौ तैतालीस, यानी कि एक हजार पुरुष और नौ सौ तैतालीस महिलाएं। भारतीय संविधान के कितने भाग हैं? तो जो भारतीय संविधान है वह 22 खंडों में यानी कि 22 भागों में विभाजित है। भारत का संविधान किसके द्वारा हस्तलिखित है? तो वह है प्रेम बिहारी नारायण रॉय के द्वारा हस्तलिखित है। भारत में स्टैच्यू ऑफ यूनिटी किसकी दुनिया की सबसे लंबी प्रतिमा है? यानी कि जो दुनिया की सबसे लंबी प्रतिमा है वह है स्टैच्यू ऑफ यूनिटी। तो यहाँ पर पूछा है कि वह किसकी प्रतिमा है? आपके ऑप्शन रहेंगे महात्मा गांधी, सरदार वल्लभ भाई पटेल, विनोबा भावे, डॉक्टर बी आर अंबेडकर। तो इसमें जो आपका राइट आंसर हो जाएगा सरदार वल्लभ भाई पटेल की वह प्रतिमा है। और कहाँ पर है? वह गुजरात के नर्मदापुर तहसील में। निम्नलिखित में से क्या भारत और श्रीलंका को विभक्त करता है? भारत और श्रीलंका के बीच में कौन सी, यानी कि क्या कौन सी रेखा है, या फिर आप कह सकते हैं कि किसके द्वारा पता चलता है कि भारत यहाँ से है और श्रीलंका यहाँ से है। तो आपके ऑप्शन रहेंगे मैकमोहन रेखा, कच्छ की खाड़ी, पाक जलडमरू मध्य, खंबात की खाड़ी। तो जो ये मैकमोहन रेखा है मैंने अभी आपको बताया था यह भारत और चीन के बीच में है। तो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा पाक जलडमरू मध्य। ये जो है वह भारत और श्रीलंका के बीच में है। भारतीय मोबाइल नंबरों का देश कोड क्या है? तो वह है इक्यानवे। तैरने के सिद्धांत की खोज किसने की थी? ऑप्शन रहेंगे न्यूटन, रॉयडर, ब्रड्स, गैलीलियो और के डिमीज। तो इसमें जो आपका राइट आंसर है वह हो जाएगा और के डिमीज। गोइटर या थायराइड ग्रंथि की आध्यात्मिक वृद्धि किसके कारण होती है? अधिकतम वृद्धि किसके कारण होती है? तो वह होती है आयोडीन की कमी से। किसकी कमी से होती है? आयोडीन की कमी के कारण होती है।
साइटोलॉजी है तो जो साइटोलॉजी है वह है कोशिकाओं का अध्ययन है साइटोलॉजी, या फिर हम कह सकते हैं सेल का अध्ययन को हम साइटोलॉजी कह सकते हैं। रोग एथलीट फुट किसके कारण होता है? तो जो एथलीट फुट है वह होता है कवक के कारण। किसके कारण होता है? कवक के कारण होता है एथलीट फुट। रक्त है एक, तो जो रक्त है वह है तरल संयोजी ऊतक, संयोजी ऊतक है रक्त। जंतु कोशिका के किस हिस्से को पावर हाउस कहा जाता है? तो पावर हाउस या फिर शक्ति ग्रह हम कहते हैं माइटोकॉन्ड्रिया को। किसे कहते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया को। मानव शरीर में विटामिन ए को कहाँ संग्रहित किया जाता है? तो वह किया जाता है यकृत में। कहाँ पर किया जाता है विटामिन ए को? यकृत में। विकास के सिद्धांत को किसने प्रेरित किया था? आपके जो राइट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी डार्विन। क्या हो जाएगा? डार्विन। पुष्प रहित पौधे होते हैं, तो जो पुष्प रहित पौधे होते हैं वह उन्हें हम क्या बोल सकते हैं? क्रिप्टोगैम्स। क्या बोल सकते हैं हम उन्हें? क्रिप्टोगैम्स बोल सकते हैं या फिर बोलते हैं क्रिप्टोगैमी होते हैं जो जो पुष्प रहित पौधे होते हैं। इनमें से किसकी उच्चतम प्रतिरोधकता होती है? तो ऑप्शन रहेंगे कार्बन, कॉन्स्टेंटन, निक्रोम, जर्मेनियम। तो आपका जो राइट आंसर है वह हो जाएगा निक्रोम। मानव मस्तिष्क का वजन लगभग कितना होता है? तो जो मानव मस्तिष्क है उसका वजन होता है एक दशमलव तीन छह के जी। बर्नौली का प्रमेय है तो वह है ऊर्जा संरक्षण का। किसका है? ऊर्जा संरक्षण का। निम्नलिखित में से कौन सा रंग अत्यधिकतम यानी कि अधिकतम ऊर्जा रखता है? तो वह रखता है नीला रंग। कौन सा रंग? नीला रंग अधिकतम ऊर्जा रखता है। सौर विकिरण किसके द्वारा मापा जाता है? तो जो सौर विकिरण है वह मापा जाता है पायरोमीटर के द्वारा। किसके द्वारा मापा जाता है? पायरोमीटर के द्वारा मापा जाता है। एक्सरे का आविष्कार किसने किया था? तो जो एक्सरे है उसका आविष्कार किया था विल्हेल्म कॉनराड रेंटजन ने। परमाणु बम किसके द्वारा विकसित किया गया था? तो परमाणु बम जे रॉबर्ट ओपेनहाइमर के द्वारा विकसित किया गया था। मिसाइल किसके द्वारा बनाई गई थी? तो जो मिसाइल है वह बनाई गई थी वर्न वॉन ब्रॉन के द्वारा।
हाइड्रोजन बम किसके द्वारा विकसित किया गया? तो जो हाइड्रोजन बम है वह किया गया है एडवर्ड टेनर के द्वारा विकसित। स्कूटर का आविष्कार किसने किया था? तो स्कूटर का जो आविष्कार है वह किया था ब्रॉडसो ने। किसने? ब्रॉडसो ने। गैल्वेनीकरण की प्रक्रिया में किस धातु का प्रयोग किया जाता है? तो गैल्वेनीकरण में किया जाता है जस्ते का। किसका? जस्ते का प्रयोग किया जाता है। चंद्रगुप्त प्रथम के बाद अगला गुप्त शासक कौन बना? तो वह बना समुद्रगुप्त। कौन बना? समुद्रगुप्त। अमीर खुसरो किसके राजकवि थे? तो जो अमीर खुसरो हैं वह किसके राज राजकवि थे? अलाउद्दीन खिलजी के। विद्युत धारा एक है, तो जो विद्युत धारा है वह है एक अदिश राशि। कौन सी राशि है? एक अदिश राशि है। राष्ट्रपति का महाभियोग किस अनुच्छेद के अंतर्गत लगाया जाता है? तो वह लगाया जाता है अनुच्छेद इकसठ के अंतर्गत लगाया जाता है। घूमर नृत्य किस राज्य का है? तो जो घूमर नृत्य है वह है राजस्थान का। कहाँ का है? राजस्थान का घूमर नृत्य है। कोशिका का ऊर्जा ग्रह किसे कहा जाता है? तो हमने अभी बताया था आपको, माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का ऊर्जा ग्रह या फिर पावर हाउस कहा जाता है। सौभाग्य योजना संबंधित है, तो जो सौभाग्य योजना संबंधित है वह है हर घर बिजली से। किससे संबंधित है? हर घर बिजली से संबंधित है। सांची स्तूप किस राज्य में है? तो जो सांची स्तूप है वह है मध्य प्रदेश, और वो भी मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में है। जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थकार कौन थे? तो चौबीसवें जो तीर्थकार थे वह थे option number B Mahavir Swami जो हैं वह चौबीसवें तीर्थकार थे। लास्ट क्वेश्चन, कोलेक झील किस राज्य में स्थित है? तो जो कोलेक झील है वह है आंध्र प्रदेश में। कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश में स्थित है। अब हम आपको एक क्वेश्चन कमेंट बॉक्स में आंसर देने के लिए दे रहे हैं, इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। आपका क्वेश्चन है 2019 में भारत रत्न किस किसे दिया गया? ऑप्शन है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को, एपीजे अब्दुल कलाम को, अटल बिहारी वाजपेयी को, प्रणब मुखर्जी को। इसका जो राइट आंसर है वह आप हमारे लिए कमेंट बॉक्स में जरूर लिख के देना।
और हाँ, अगर आप टेस्ट लगाना चाहते हैं तो आप द अमृत एजुकेशन ऐप ज़रूर डाउनलोड करें और वहाँ से टेस्ट लगाएं और अपनी तैयारी को बेहतर बनाइएगा। और अगर हमारा सेशन आपको पसंद आया हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you.